वह पाकिस्तान वह अब तेरा हाल क्या हो गया है। ये इकठा कियो हुए पैसे को अतंकवाद को मजबूत बनानी के लिए प्रियोग करते हो तो और करो प्रियोग अपना हाल देख रहे हो न, क्या हो गया है तुम लोगों का जिस आतंकवाद को तुम लोग पाल रहे हो आज वही आतंकवाद तुम्हारे लिए ही घातक सावित हो गया है जहां तुम्हारे अपने और मासूं मासूं बच्चे मारे गये यार एक बात बताओ, तुम लोग कब सुद्रोगे? ये बात तो तुमको भी पता है कि तुम अखंड भारत के हिस्सा हो फिर भी अजीब हरकत करते हो, क्यार जबसे बटवारा हुआ है न, जाने तुम लोग क्या क्या करते रहे हो कभी हमारे भारत पे हमला कर देना, तो कभी-कभी अतंगवादी को चोरी चुप के हमारे देश भेज़देना तो कस्मीर हमारा है ये बार-बार मांग करना, और भी न जाने क्या-क्या गलत-गलत काम करते हो यार तुम सब पाकिस्तान के जितना भी अतंगवादी पालने वाले लोग हो और भारत के खिलाफ नफरत पालने वाले लोग हो एक बात बताओ तुम लोग अपने देश के लिए क्या किये हो थोड़ा सा भी अपने देश प्रधान देते तो आज ऐसी हालात न होती थोड़ा कानून बेवस्ता ही सही कर लेते तो आज जो घटना तुम्हारे पाकिस्तान में हुआ है वो कभी ना होता वैसे भी तुम पाकिस्तानी महिलाओं को इज़त करना जानते तो ये सब दुसकर्म ना करते जो आज हुआ है तुम्हारे पाकिस्तान में दोस्तो جो पाकिस्तान दुसरों के देश में ड्रक्स को चोरी चीपे भेज के उस देश को कमझोर करता और बदनाम करना चाहता था आज उसने अपने ही देश में उसी ड्रग के सहारे पाकिस्तान के इस्लामिय उनवर्सिटी में पच्पनसो से अधिक लड़कalyuk साथ दुसकर्म कर उनका बीडियो बनाके वाइरन किया दोस्तों हम आपको बता दे कि पाकिस्तान में प्राइमरी स्कूल में पढ़ने वाली बचिया हो या इनुवर्सिटी में पढ़ने वाली बालिक छत्राय कोई भी सुरक्षित नहीं है दरसल पाकिस्तान में अब तक का सबसे बड़ा सेक्स स्केंडल सामने आया है जिससे इसलामाबाद से लेकर लाहर और कराची तक बवाल मच गया इसे दुनिया का भी सबसे बड़ा सेक्स स्केंडल बताया जा रहा है दरसल कॉलेश चत्राओं के पचपन सो असलील वीडियो मिलने का ये सायद एकलावता या पहला मामला ही होगा बहावलपूर की जिस इसलामी उनुट सिटी के लड़कियों के असलील वीडियो और तस्बीरे वाइरल हुई है बताया जा रहा है कि पिछले कापी समय से इस उनुट सिटी के लड़कियों को इनुट सिटी में काम करने वाले लोग ब्लैक मैल कर रहे थे पाकिस्तान की मीडिया के मुताबिक पडोसी दिस में चल रहे सेक्स स्केंडल के पीछे पाकिस्तान की केंद्रिय सरकार के एक मंत्री के बेटे का हाथ है कुछ चैनल उसका नाम खुलासा कर रहे तो कुछ ने नाम चिपाया है इस मंत्री पर या रोब बिल रग रहा है कि वो अपने बेटे को बचा रहा है पाकिस्तान के बहावलपुर के इसलामी अनुवर्सिटी में क्या हुआ ये हम पांच पॉइंट्स में बताती है पहला इसलामी अनुवर्सिटी के लड़कियों के असलील वीडियो सामने आये हैं तुसरा इस वरदात में इनुवर्सिटी का ही चीफ सेकुरिटी आफिसर और कुछ प्रोफेसर सामिल है तीसरा चीफ सेक्यूरिटी ओफिसर के मोबाईल से पचपन सो असलील वीडियो और तस्बीरे मिली है चौथा असलील वीडियो और तस्बीर इनवर्सिटी की ही छत्राओं की है पांचवा पुलीस को अपनी जाच में बड़ी मातर में ड्रक्स भी बरामद हुई है इस गटना ने पूरे पाकिस्तान को हिला दिया है पाकिस्तान के बाहौल पूर इनवर्सिटी में पूरे पाकिस्तान के लड़के लड़कीों को पढ़ने आते हैं इस इनवर्सिटी में करीब 50-60 शत्राओं पढ़ते हैं दोस्तों हम बात करें International Islamic University या IIUI इस्लामावद पाकिस्तान में इस्तित एक सारवजनिक सोद बिसुबिदाले है। बिसुबिदाले के अस्तापना 1980 में पाकिस्तान के अंदर से वित पोसड और साओधी अरब से बिदेशी दान के साथ की गई थी। और 1980 में इसका पुनर गठन किया गया है। और यह पाकिस्तान में उस सिख्षा के लिए एक मुलिवान सुरूत बना हुआ है। बिशुपीदाले को पाकिस्तान के उच्छ शिक्चा आयोग द्वारा नेयमित रुप से पाकिस्तान के सबसे मानेता प्राफ बिशुपीदाले और 30 डिगरी प्रदान करने वाले संस्तानों में सुची बध किया गया है। पाकिस्तान में टाइम सारे एजुकेशन वर्ल्ड इन्वर्स सीटी रैंकिंग की 2022 की सिर्फ 20 सुबिदाले रैंकिंग में 20 सुबिदाले सन्यूप तुरुप से दूसरे अस्तान पर है। पाकिस्तान के उच्छ सिक्षा आयोग द्वारा समाने स्रेणी के लिए लगतार देश के सरसेट 20 सुबिदाले में सुमार किया जाता है। नया परिसर इसलामाबाद के सेक्टर H-10 में हैं। नया परिसर के निर्माल का पहला चरड़ 2013 में पूरा हुआ है। तब से महिलाओ के लिए एक परिसर छेत्र अस्तापित किया गया है। 2016 सेंटरल लाइबरेरी और लिंगन कॉर्नर का निर्माल पूरा हुआ था। तो हमारे पाकिस्तान के प्री मदर्सा को स्कूल और स्कूल को मदर्सा बनाने वाले लोगों। खृपया कर पाकिस्तान को अच्छी सिख्षा देने का कश्ट करें। ना कि आतंकबात फैलाने का काम करें। भारत आपको छोटा बच्चा समझ के माफ कर दे रहा है। इसका मतलब यह नहीं कि भारत को आप हलके में मिले। याद रहे भारत ने आपको हलके में ले लिया लूँ तो आप और हलके हो जाओगे। समझदार बनो, जानी बनो, खुद भी सांती से रहो और दूसरे को सांती से रहने भी दो। धन्यबात। आसा करते हैं दोस्तों आपको यह जनकारी पसंद आई होगी और ऐसे ही जनकारी पाने के लिए हमारे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब चाता सेर अवस्य करें। धन्यबात।